गुद मॉर्णिंग बच्चों आज हम कसिफ राइटिंग में लैटर बी बनाएंगे लैटर बी कैसे बनाते हैं वान टू त्री त्री लाइन्स में बनाना है हमें तो फर्स लाइन से स्टार्ट करेंगे फर्स लाइन से नीचे आएंगे नीचे से turn करेंगे back फिर एक circle बनाएंगे half circle फिर under turn करेंगे फिर second half circle बनाएंगे तो यह हमारा भी ऐसे बनेगा before back अब देखिए start करते हैं one two three three lines पर बनाना है हमें ठीक है बट पहले यह देख लीजिए यह small cursive है और यह capital cursive है small cursive कैसे बनाएंगे वो देख लीजिए one two three three lines है तो three line पर आईए three lines से उपर जाएंगे turn करें turn करके half circle बनाया under turn करा फिर बहार ले गए ऐसे हमें small cursive बनाना है ठीक है तो complete कर लीजिए पहले small cursive one two third line पर आजाएंगे third line से उपर जाएंगे back करके half circle अंदर turn किया और बहार ले आएंगे next भी ऐसी बनाना है उपर गए नीचे आगए नीचे से half circle turn next ऐसी बनाना है उपर गए उपर से नीचे आए नीचे से half circle बहार निकाल दिया ठीक है अब यहाँ captor cursive बनाना है captor cursive कैसे बनाते हैं 1, 2, 3, 3 लाइन से बनाएंगे तो देखिए first line से आया है थोड़ा टेड़ा किया curve किया back किया half circle बनाया अंदर turn किया पिर second half circle बनाया तो भी हमें captor cursive भी ऐसे बनाना है पूरा complete कर लेजिए थोड़ा टेड़ा चलाना है back किया half circle बनाया अंदर turn किया और half circle बना दिया next ऐसी बनाना है आपको भी नीचे आए नीचे से back किया अंदर गया बहार आ गया ऐसे बना दिया complete कर लीजी लाइन under turn किया half circle बनाया बन गया last one इस लाइन का last one turn किया half circle बनाया अंदर ले गया half circle बना दिया B next line भी ऐसी complete करनी है next line भी ऐसी complete करनी है तो करिये back किया अंदर ले गया बहार आ गये circle बना दिया अब देखिए फिर थोड़ा टेडा आए back किया अंदर गये बहार आए फिर एक और circle बना दिया half circle ऐसी complete करना है हमें back आए फिर ऐसी complete कर लीजेगा उपर से नीचे आए back किया half circle फिर half circle ये हमारा page complete हो गया next page भी आपको ऐसी करना है निकाल लीजे next page अब देखिए बिटा next page में भी आपका small cursive and capture cursive दिया हुआ है तो बनाना है आपको पहले first line small cursive वाली complete कर लीजेए third line पर आगए third line से उपर गए उपर से back किया half circle बना दिया turn किया फिर बहार निकल आए ठीक है one two third line पर आगए back किया half circle बनाया बहार निकाल दिया ठीक है फिर next में ऐसी करना है third line पर आगए उपर गए back किया half circle turn third line पर back किया half circle बनाया turn कर दिया ऐसी complete करना है वाली line आपको third line पर आगए थर्ड लाइन पर आगए उपर बैक किया half circle बनाया बहार निकाल दिया लास्ट वन इस लाइन का लास्ट वन है हमारा half circle बना दिया turn कर दिया next हमें ऐसी करना है captor cursive now captor cursive कैसे करना है हमें अभी मैंने बनवाया वैसी बनाना है three line पर बनाना है first line से नीचे आए back किया उपर गए half circle बनाया अंदर turn किया फिर half circle बना दिया ऐसी आपको complete करनी है lines one, two, three three line में थोड़ी pencil टेड़ी कीजिएगा back करियेगा half circle अंदर turn किया फिर small एक और circle बन गए हमारा बी ऐसी complete करना है आपको ए line थोड़ी टेड़ी pencil चलाईएगा back किया एक circle बनाया एक और half circle बना दिया next one टेड़ी आपको बनाया टेड़ी आपको एक पका बनाया next one वझं झाव हैu आपकोаюक कbeeा बाएगा ी आपको माझ गराएगा आपकोड़ी आपको बनापको ऐसी बनाना है, okay? नेक्स लाइन भी ऐसी कम्लीट करना है आपको पर्स लाइन से थर्ड लाइन पर आये, बैक किया, हाफ सर्किल बनाया, अंदर टर्न किया, हाफ सर्किल और बना दिया, फिर हाफ सर्किल बनाया, अंदर टर्न किया, हाफ सर्किल एक और बना देंगे, okay? यह भी लाइन ऐसी कंप्लीट करनी है बैक किया हाफ सर्किल बना दिया अंदर टर्न किया एक और हाफ सर्किल बना दिया फर्स लाइन से थर्ड लाइन पर थोड़ी टेड़ी पैंसिल की कव बनाया एक हाफ सर्किल फिर टर्न किया फिर अंदर हाफ सर्किल फर्स लाइन से थर्ड लाइन पर गया, बैक किया, हाफ सर्किल, अंदर टर्ण किया, एक और सर्किल. तो यह हमारा भी इदर का कंप्लीट हो गया है, अब एक लाइन हो रहे गई है, वो भी हमें ऐसे ही करनी है. फर्स लाइन से थर्ड लाइन पर आए, बैक किया, हाफ सर्किल बना दिया, टर्न किया, एक और हाफ सर्किल. ऐसी वाली लाइन कंप्लीट कर लीजिए. देखिए बच्चों, यह वाली लाइन मैंने कंप्लीट कर ली है, देखिए, पूरी फिनिश कर ली, ठीक है? तो बच्चों, आज हमने 20 और 21 पेज कंप्लीट कर लिया है, आपको भी नीट और क्लीन राइटिंग में करना है, तिल देन मेटा, गुड बाई.